नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि विधानसभा चुनाव नतीजों के बाद केंद्रीय कर्मचारियों को मिलेगी बड़ी सौगात। 18 महीने के एरियर के साथ मिलेगा डीए, तो हर कर्मचारी जाने पूरी डिटेल। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों को महंगाई भत्ता और महंगाई राहत बकाया और एचआरए में बढ़ोतरी का इंतजार है। केंद्रीय कर्मचारियों को जल्द ही बड़ी सौगात केंद्र सरकार दे सकती है। माना जा रहा है कि महंगाई भत्ते की बढ़ोतरी की घोषणा 10 मार्च को पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव नतीजे के आने के बाद होगी और होली से पहले की जा सकती है। दोस्तों, सरकार पांच राज्यों में ही विधानसभा चुनाव के बाद और होली से पहले महंगाई भत्ता बढ़ाकर उन्हें तोहफा दे सकती है। डीए बढ़ने से उनकी सैलरी में बड़ा इजाफा हो सकता है। महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हो सकती है। अभी कुल महंगाई भत्ता इकतीस प्रतिशत है, जो बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो सकता है। अगर महंगाई भत्ता बढ़कर चौंतीस प्रतिशत होता है तो वेतन में बीस हजार रुपये का इजाफा होगा। तो दोस्तों, सरकार महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत का इजाफा कर सकती है। अभी केंद्रीय कर्मचारियों को इकतीस प्रतिशत महंगाई भत्ता मिल रहा है और होली से पहले महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी के बाद कुल महंगाई भत्ता बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो जाएगा। डीए में बढ़ोतरी पर सरकार की घोषणा 7thpaycommission की सिफारिश के आधार पर होगी। केंद्र सरकार अगर कर्मचारी के डीए में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी करता है तो उनके वेतन में काफी इजाफा होगा। दोस्तों, महंगाई भत्ते की बढ़ोतरी की घोषणा मार्च में ही हो सकती है। एआईसीपीआई के आंकड़ों के मुताबिक दिसंबर 2021 तक के डीए में चौंतीस दशमलव जीरो चार प्रतिशत पर पहुंच गया है। भत्ते में तीन प्रतिशत की वृद्धि के बाद अठारह हजार रुपये के मूल वेतन पर डीए तिहत्तर हजार चार सौ चालीस रुपये प्रति वर्ष होगा। दिसंबर 2021 के एआईसीपीआई आईडब्ल्यू के आंकड़े जारी हुए हैं, जिसमें जीरो पॉइंट तीन अंक की गिरावट आई है और यह एक सौ पच्चीस दशमलव चार पर पहुंच गया है और सूचांक एक अंक की कमी के साथ तीन सौ पर पहुंच गया है। इसका मतलब ये है कि महंगाई भत्ते में 12 माह के सूचांक का औसत तीन सौ इक्यावन दशमलव तीन तीन हुआ है, यानी औसत सूचांक पर चौंतीस दशमलव जीरो चार प्रतिशत डीए होगा, किंतु डीए पूर्णांक में ही तय होता है, इसलिए जनवरी 2022 में कुल चौंतीस प्रतिशत डीए बनेगा। ऐसे में कर्मचारियों का तीन प्रतिशत महंगाई भत्ता बढ़ना तय माना जा रहा है। दोस्तों, मोदी सरकार होली से पहले ही इसकी घोषणा कर सकती है। यदि कर्मचारियों का महंगाई भत्ता तीन प्रतिशत बढ़ता है तो डीए इकतीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो सकता है। वेतन में बीस हजार आठ सौ अड़तालीस, तिहत्तर हजार चार सौ चालीस और दो लाख बत्तीस हजार एक सौ बावन रुपये तक की वृद्धि हो सकती है। इससे हर लेवल के कर्मचारियों से कर्मचारियों की सैलरी और डीए में अलग-अलग बढ़ोतरी होगी। महंगाई भत्ता बढ़ने से 48 लाख कर्मचारियों और अड़सठ लाख पेंशनरों को लाभ मिलेगा। पहले संभावना जताई जा रही थी कि बजट 2022 में इसकी घोषणा की जा सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब उम्मीद है कि आगामी चुनाव से पहले सरकार इसका ऐलान कर सकती है। अगर डीए तैंतीस प्रतिशत होता है तो बेसिक सैलरी अठारह हजार रुपये, तो कर्मचारी का डीए पाँच हजार नौ सौ चालीस रुपये का इजाफा होगा और टीओ और एच आर ए जोड़ने पर इकतीस हजार एक सौ छत्तीस रुपये सैलरी हो जाएगी। अगर डीए चौंतीस प्रतिशत होता है तो अठारह हजार रुपये बेसिक सैलरी वाले कर्मचारी का डीए सालाना छः हजार चार सौ अस्सी रुपये और छप्पन हजार रुपये सैलरी वालों का सालाना बीस हजार चार सौ चौरासी रुपये हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय।